यूपी में जब से सीएम योगी ने सत्ता संभाली है तब से ही लगातार एक्शन देखने को मिल रहा है। लगातार माफियाओं और अपराधियों पर शिकंजा कसता जा रहा है। योगी पुलिस अपराधियों पर तगड़ा एक्शन ले रही है। कभी बहन बेटियों के साथ हैवानियत करने वालों का एनकाउंटर हो रहा है तो कभी दबंग बदमाशों पे बुलडोजर चलाया जा रहा है। अपराध और अपराधियों पर हंटर चलाया जा रहा है और बेगुनाहों को बराबर का इंसाफ दिया जा रहा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं CAPITAL TV की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। आज आपको धर्मांतरण का एक ऐसा मामला बताएंगे जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
धर्मांतरण का हैरान करने वाला मामला आया सामने। इस्लाम कबूलने का बनाया दबाव, नमाज पढ़ते फोटो हुई थी VIRAL.
दरअसल उत्तर प्रदेश की राजधानी Lucknow से शादी का झांसा देकर एक युवती से हैवानियत और फिर उस पर धर्मांतरण का दबाव बनाने का मामला सामने आया है। आरोपी की पहचान Afifullah के तौर पर हुई है। पीड़िता के अनुसार उसे पूजा करने से रोका गया, उसे Maulvi के पास ले जाया गया। इस्लाम कबूलने से इनकार करने पर उसके साथ मारपीट की गई। पीड़िता ने 9 जनवरी 2024 को Lucknow में इस संबंध में रिपोर्ट दर्ज करवाई, लेकिन नोएडा से मामला जुड़ा होने की वजह से इसे नोएडा पुलिस को ट्रांसफर किया जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक Lucknow की रहने वाली 27 साल की हिंदू पीड़िता नोएडा की एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करती थी। इसी दौरान उसकी मुलाकात रामपुर के रहने वाले Afifullah से हुई। Afifullah ने युवती से दोस्ती गांठी, उससे शादी का वादा किया। युवती का आरोप है कि उसे भरोसे में लेने के बाद Afifullah ने उसके साथ हैवानियत की। विरोध करने पर उसने शादी करने की बात करके उसे चुप करा दिया। वहीं बाद में जब युवती ने उससे शादी करने के लिए कहा तो वो इसके लिए राजी नहीं हुआ। बता दें कि पीड़िता के अनुसार Afifullah ने उसकी मुलाकात अपनी बहनों उसरा और हमना से भी करवाई थी। इसके सामने भी शादी करने का भरोसा दिलाया था, लेकिन बाद में वो शादी करने के लिए इस्लाम कबूलने का दबाव डालने लगा। कथित तौर पर इसके लिए Afifullah उसे एक Maulvi के पास भी लेकर गया था। इस Maulvi ने भी मजहब बदलने को कहा। युवती का आरोप है कि Afifullah उसे इस्लामिक किताबें भी लाकर देता था और इस्लामिक कार्यक्रमों में भी लेकर जाता था। पीड़िता के अनुसार आरोपित ने उससे कहा कि उसके मजहब में गैर इस्लामिक लड़की से शादी करने की मनाही है, इसलिए उसे इस्लाम कबूलना होगा। वो पीड़िता के पूजा पाठ करने का भी विरोध करता था। कथित तौर पर युवती जब इस्लाम कबूलने को राजी नहीं हुई तो उसने अपनी बहनों के साथ मिलकर उससे मारपीट की। Lucknow थाने के इंस्पेक्टर अखिलेश कुमार के मुताबिक पीड़ित युवती की शिकायत पर Afifullah के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। घटना नोएडा की है, इसलिए केस की विवेचना नोएडा पुलिस करेगी। शीघ्र ही ये केस नोएडा ट्रांसफर किया जाएगा। वहीं ये धर्मांतरण का कोई पहला मामला नहीं है, बल्कि ऐसा ही एक और मामला पूर्व में भी सामने आ चुका है। उसके बारे में भी आपको विस्तार से बताते हैं।
राजधानी दिल्ली से सटे गाज़ियाबाद में धर्मांतरण का मामला सामने आया है। पुलिस ने जब इस मामले की जांच शुरू की तो पता चला कि 7 लोग धर्म बदलकर इस्लाम कबूल कर चुके हैं। इसके साथ ही 4 लोग इस्लाम कबूल करने वाले हैं। इस मामले में पुलिस ने 3 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इनकी पहचान राहिल उर्फ राहुल अग्रवाल, मोहम्मद अब्दुल्ला उर्फ सौरभ खुराना और मुशीर सैफी के रूप में हुई है। अरेस्ट किया गया राहिल 2017 तक राहुल अग्रवाल था, मगर मोहम्मद अब्दुल्ला के संपर्क में आने के बाद वो राहुल से मोहम्मद राहिल बन गया। खास बात यह है कि मोहम्मद अब्दुल्ला 2014 तक सौरभ खुराना था। उसने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में पढ़ने के दौरान इस्लाम कबूल किया था, जबकि मुशीर सैफी ट्यूशन पढ़ाता है। वो ऐसे छात्रों को टारगेट करता था जो परिवार से थोड़ा कटे रहते हों और हिंदू धर्म में ज्यादा विश्वास नहीं करते हों। पुलिस के मुताबिक जब कोई हिंदू इस्लाम कबूल करता है तो उसे पोस्टर बॉय के रूप में दूसरे छात्रों के सामने पेश किया जाता है। इसके बाद कहा जाता है कि देखिए, लड़के ने इस्लाम कबूल किया। पोस्टर के जरिए अन्य छात्रों को इस्लाम की तरफ बढ़ने के लिए कहा जाता है। हैरानी वाली बात यह है कि इस रैकेट की भनक गाज़ियाबाद पुलिस को तब लगी जब गाज़ियाबाद के खोड़ा थाना में 25 साल की लड़की का पिता पहुंचा और शिकायत दी। बताया कि उसकी बेटी पिछले कुछ समय से अजीब व्यवहार कर रही है, उसकी गतिविधि बेहद संदिग्ध लग रही है। वो घर के अंदर हिजाब पहनना शुरू कर चुकी है, साथ ही नमाज पढ़ रही है और घर के लोगों से इस्लाम अपनाने को कहती है। इतना ही नहीं, उसने कहा कि वो इस्लाम कबूल कर चुकी है और परिवार को भी इस्लाम कबूल कर लेना चाहिए। परिवार की शिकायत पर गाज़ियाबाद पुलिस ने जांच शुरू की। ऐसा ही एक और मामला आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल यूपी के हमीरपुर जिले में मुस्लिम युवती से निकाह के बाद धर्मांतरण करने के मामले में पुलिस ने नायब तहसीलदार पर बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने पत्नी की शिकायत के बाद नायब तहसीलदार, मस्जिद के मौलवी, मुस्लिम युवती व 2 अन्य सहित 4 अज्ञात लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली। साथ ही नायब तहसीलदार आशीष गुप्ता और मौलवी बाबू आरती को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया। पुलिस मामले के अन्य आरोपियों की तलाश कर रही है। नायब तहसीलदार की पत्नी आरती गुप्ता ने बताया कि पति आशीष गुप्ता ने बिना तलाक दिए दूसरी शादी कर ली। इस शादी के लिए उन्होंने धर्म परिवर्तन किया और अपना नाम मोहम्मद यूसुफ रख लिया। मामला जिले की मौदा कोतवाली कस्बे का है। यहाँ एक मस्जिद में जब एक अज्ञात शख्स को लोगों ने 2 दिन से नमाज पढ़ने आते देखा तो इसकी पूछताछ शुरू हो गई। लोगों ने जब अज्ञात शख्स से जानकारी ली तो उसने अपना नाम मोहम्मद यूसुफ बताया और कानपुर का रहने वाला बताया। लेकिन जब उसने अपने आप को मौदा तहसील का नायब तहसीलदार बताया तो लोगों के होश उड़ गए।
मस्जिद के Maulvi ने दी थी पुलिस को सूचना।
मस्जिद के Maulvi ने अपने आप को किसी विवाद से बचाने के लिए इसकी सूचना अधिकारियों को दे दी। आनन फानन में जांच करने के लिए मौदा तहसीलदार पहुंचे। तहसीलदार ने मौके पर मौजूद कई लोगों के बयान दर्ज करते हुए दस्तखत कराए, जिसमें इस बात की पुष्टि की गई कि मस्जिद में नमाज अदा करने वाला शख्स कोई और नहीं, मौदा तहसील के नायब तहसीलदार आशीष गुप्ता ही है। हाल के दिनों में उन्होंने एक मुस्लिम युवती रुखसार से निकाह करने के बाद अपना धर्म परिवर्तन कर लिया है।
क्या है नायब तहसीलदार के धर्मांतरण का मामला?
दरअसल नायब तहसीलदार की पत्नी आरती गुप्ता की माने तो उनके पति आशीष गुप्ता के मौदा निवासी रुखसार नामक मुस्लिम युवती से प्रेम संबंध हो गए थे, जिसके चलते उन्होंने पिछले 4 महीनों से कानपुर स्थित घर आना जाना छोड़ दिया था। उसके 2 बच्चे भी हैं। दोनों बच्चों से नायब तहसीलदार आशीष गुप्ता ने कई दिनों से बात नहीं की थी। आरती गुप्ता ने बताया कि पति आशीष गुप्ता ने चोरी छिपे मुस्लिम युवती से कस्बे की मस्जिद में निकाह कर लिया। रुखसार नामक युवती ने पहले उन्हें प्रेम जाल में फंसाया, फिर उसने अपने पिता मौसा और मस्जिद के Maulvi बाबू आरती और 4 अन्य अज्ञात लोगों के साथ मिलकर उसका जबरन धर्म परिवर्तन करवा दिया और उसके साथ रहने लगी। इसलिए वो मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जाने लगे।
नायब तहसीलदार की पत्नी ने एसपी दीक्षा शर्मा से की शिकायत।
आशीष गुप्ता से मोहम्मद यूसुफ बने नायब तहसीलदार की पत्नी आरती गुप्ता ने एसपी दीक्षा शर्मा से मिलकर मामले की शिकायत दर्ज करवाई, जिसके बाद हरकत में आई पुलिस ने मामले की गंभीरता से जांच शुरू कर दी। यही नायब तहसीलदार रुखसार के मौसा मुन्ना और मस्जिद के Maulvi बाबू आरती को गिरफ्तार कर लिया है। सभी को कोर्ट में पेश कर जेल भेज दिया गया है। हमीरपुर सदर कोतवाली प्रभारी अनुप सिंह ने बताया कि नायब तहसीलदार की पत्नी आरती गुप्ता की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए नायब तहसीलदार आशीष गुप्ता उर्फ मोहम्मद यूसुफ सहित 2 लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। इस स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।